नमस्कार आप सभी का Study for Goals में स्वागत है जैसा कि आप सभी को पता है कि हम यहाँ पे computer की classes कर रहे हैं जो कि आपके CGL, Excise Constable और जहांकर की जितनी भी competitive exam है उन सभी के लिए important हो जाता है अगर हम बात करें यहाँ पे तो आज हमारा जो class है वो class 14 है जहांकि हम MS Excel के बारे में चर्चा करने वाले हैं इन सभी के बारे में जितनी भी बाते होगी उन सभी को जानेंगे अगर हम previous classes की बात करें, class 13 की बात करें तो वहाँ पे हमने computer of language के बारे में जाना है ठीक है आपको ध्यान देना होगा कि previous classes को भी आपको करना होगा आप सभी को एक important notice यहां पर देना चाहता हूं information के तोर पर कि जैसे कि जितनी भी classes है वह आपकी अब private कर दी जाएंगी क्या कर दी जाएंगी private कर दी जाएंगी तो आपको यह course हमारे app पर 199 rupees में मिल जाएगी तो वहां से जाकर आप इस course को purchase कर सकते हैं अब आपको मैं बता दू कि इसके बाद आपका एक class remain रह जाता है ठीक है उसको मैं जल्दी करा दूँगा तो आपका यह computer का course पूरा हो जाएगा उसके बाद मैं यहाँ पे कुछ objective questions के जितने भी classes होंगी वो मैं करा दूँगा तो आपकी यह course पूरी तरह से पूरी हो जाएगी बाकी objective questions के लिए आप हमारे app पर visit कर सकते हैं जहांकि आप जाकर objective questions को attempt कर सकते हैं तो चलिए बढ़ते हम आज की लास की और देखते हैं कि MS Excel के बारे में क्या बाते इंपोडेंट हैं जो कि आपकी एक्जाम में पूछे जा सकते हैं हाँ बात करीं MS Excel के बारे में तो MS Excel का प्रयों गण्ना करने में डाटा ओघ्नाइज करने में तथा टाटा स्टोर करने में तथा दाटा ऑनलाईज करने में किया जाता हैं लिए जो यहां पर मैस लைत्ला करने के लिए दाटा करने के लिए एग podcast करने के लिए इन सभी चार बातों के लिए यहां पर एमसेक्सल का प्रयोग किया जाता है मैथेमेटिकल कल्कुलेशन के लिए जहां पर सारी चीजों को एक सीरीज वाई में यहां पर डिसस किया जाता है और MS Excel एक spread sheet program है मतलब कि यहाँ पे sheets में जैसे कि इस तरह से rows और column यहाँ पे बने होते हैं इस तरह से MS Excel spread sheet का एक program है ठीक है इसमें निर्मित file का extension जो extension होगा जो इसमें files बनेंगे वह किस तरह से जाएंगे तो .xlsx के form में जाएंगे जब भी यहाँ पे जो extension फाइल बनेंगे वह यहाँ पे इस तरह से चले जाएंगे तो आपको ध्यान रखना होगा कि extension file किस तरह से जाएगा तो आपसे पूछ सकता है कि extension file का जो बिस्तार होता है वह किस तरह से होता है ऑगे बात करें तो यहां पर जितनी वी फाइलते हैं उसे हम कर लें अगर सेव नहीं करते हैं दौन Move से में यहां नहीं करते हैं अगर नाव में से कर रहे तही क्या होता है अब यहाँ पर हम उरक कि बारे में donne लेते हैं तो एमस एक्षाले porkbook में बाइट года इन होते हैं जिसे दिनिंबी यह यहां पर बने रहते हैं इस तरह से लगोन्हेफित होते हैं कि अधिक्तम संहिड हाई 26 होती हैं आपको यहां पर ध्यान देना होगा कि यहां पर मीनिमम पूछ सकता है तो तीन और मैक्सिमम पूछेगा तो यहां पर 256 तो आप से एक्जाम पूछेगा कि MS XL में अधिक्तम वक्षेट की संख्या कितनी होती है तो 256 हो जाएगा अगर अगर नियूंतम पूछेगा मतलब की मिनमम पूछेगा तो महाँ पर तीन हो जाएंगी इसमें रोज और कॉलम जहां मिलते हैं उसे जाता है माली जीए इस तरह से रोब और कॉलम आकर यहां मील रहे हैं तो इसे क्या कहेंगे सेल कहेंगे टता की सबसे छोटी होती है तो आपको द्धियान होगा कि जहां पर और कॉलम बढ़ार होना कोौछ जान सकते हैं यहां पर तो maximum minimum जो आपको by default दिया जाएगा लेकिन आप इसे घटा और बढ़ा सकते हैं अपने जरुरत के हिसाब से ठीक है तो यह बाते आपको ध्यान में रखनी होंगी क्या चीजे तो पहले इसमें जो minimum जितने भी वक्षिट होंगी वद्तीन होंगी और कहा जाता है बेसिक भी लिडिंग ब्लोग यह भी आपको ध्यान में रखनी होंगी बेसिक बिल्डिंग ब्लॉग वल्ब को कहा जाता है प्रस चोलम की बात करें तो यहां पे 16,384 हो जाएंगी सते जाथ यहां पे टोटल रो की बात करें तो यहां पर दस लाग 48,576 यहां पर रो हो जाएंगे ठीक है तो यह सारी बात आपको ध्यान में रखने होगी अब चलिए बात करते हैं सेल एड्रेस के बारे में जैसे कि अगर मालीजिया आपको फाइ है ठीक है यह बढ़ते चला जाता है और इधर नंबर रहता है 12345 इस तरह से तो आप जिस भी नंबर का मतलब यहां पर सेल जो खोईना चाहते हैं तो वहां पर टाइप करना होगा मालेजिया आपने डी फाइप किया तो डी तो आपका यह आपका इधर से सीधे सीधे आ जा रगोना चाते हैं वहापको मिल जाएगा तो यहां पर जो डींदो ही यहां पर कोलं हो जाएगाAdam सीधा रोकावो जाएगा और चैनले नहीं धालेघया जो हो यहां फ़ोटिन रहेगा थीचे आ dönते नहीं यहां पर मैंच होंगे वह आपका थेल बता देगा कि यहां पियद है जो आप करना चाहते हैं तो इस तरह से आप कर सकते हैं यह बहुत ही असान दरीका है चलिए इसमें भी आगे कुछ और भी चीज़े हैं जैसे कि एमेस एक्सल का फाइल ने 31 करेक्टर को होता है कितना करेक्टर का 31 करेक्टर का आपको ध्यान रखना होगा मैक्सीमम मैं मिनिमम में तो आप कुछ भी रख सकते हैं और असके सकते लेकिन जो मैक्सीमम बनेगा जो अगयाDie SMITH ञोँक हो और नहीं तो आपकों फ़र्स नम्मर पर याद रखना होगा कि जो एकसल का पहला जो फार्टों लाइच किया गया वो गव लॉंच किया गया तोँ 2023 में इसे लॉंच किया गया चलिए इसमें पीछ बात करते जब देख लेए तो ड़ें से तर डिखेगा तो अगर आपको हाँ यूद औरफे टो बघल में ठिक राइच टेप दिखे और रीबन के जर्ष नीचे पर नेम बॉक्स दिखेगा और नेम बॉक्स के जर्ष राइट में फॉर्मूला बार दिखेगा तो यह आपको ध्यान में रखना होगा वहां पर पूछेगा जैसा कि यह अगर आप करते है तो आपके कोशनस बनना असान हो जाते हैं आपको को चीज़े याद हो जानती है ठीक है तो आप बात ध्यान में रखिएगा साथ साथ वरक्षीट को जूम करने की छमता 10% से लेकर 400% तक अधिकतम होती है साथ ओड़ेसाथ में में होता है वह चारत रखी होते हैं ठीक में लोजिकल नेव आ यहाँ पड़ेटर होते हैं जो की चीजों को काम करते हैं सब्सक्राइब करके यहां पर मतलब फंजन की हो जाएगा ठीक है जो कि आपके कॉम्प्टर में एक से लेकर 12 तक टूटल दिये होते हैं लेकिन यहां पर जो एकसल में वग करेंगे वही चीज़ों के बारे हम जानेंगे बाकी चीज़े तो हमने अल्रेडी में जान चुके है चलेगे बड़ते हैं देखते हैं यहां रकπό किया जाएग जाएगा ढ attorneys हो जाएगा उन सभी को पेस्ट करने लिए यहाँ पे ten प्रयोग किया जाएगा साथी साथ यहाँ पर आगे है हमारा यह 5 तो रहिए झाले में जो बाते हैं जैसे कि go to specific सेल मतलब कि जो इंपॉर्डेंट सेल है वहाँ पर जाने के लिए F7 का पर्योग यहाँ पे चैक करने के लिए किया जाता है और एस एक का परयोग यहां पर मार्क चार्ट करेंगे करना होगा यह सब्सक्राइब गर्ण आगे हम इसमें देखते हैं सेमी कॉलम का यहां पर यूज के लिए यूज क्या जाएगा उसे साथ कंट्रॉल प्लस सेमी कॉलम आपका करन्ट टाइम के लिए यूज किया जाएगा यह दुनौन आपको ध्यान रखना लिए जो नया वक्तिक होगा उसमें एड करने के लिए लग एमस एक्सल में जैसा कि मैंने आपको बताया कि बाइड दिफाल तो आपको तीन देगा ठीक है तो आहां पे जो नेक्स टीट एड करना होगा उसके लिए आप पे यह जीजे यूच की जाएंगे आपको बाते समझ प्राट के लिए चीक जाएगा ठीक है लेकिन सिर्फ लस्ट इलेवन नियू वट्षट एड करने के लिए नेक्स हमारा है और या इंटर यहाँ पर टैब दबा सकते हैं और प्लस इंटर जैफिर या टैब एक एक ही सेल में आगे जाने के लिए एक पीसल में आगे जाने क same one यहां पर दो यूज़ किया जाएगा वह साघुन्द फॉर्मिट अफ इस्टेली को शेंज्ट पॉर्मिट अफ स्लेक्टेट सेल ठीक है जो सेल्इट्पेड होगा उसका फॉर्मिट चेंज करने के लिए स्ट्राइवर वन का यूज़ किया जाएगा हैं वहां पे उससों कॉमीनिभाइज करने के लिए यहां पे यूज किया जाएगा पृटल् customize धाSu एधनरंट विट्व जो दो यहां पे चलाएं अचछे यहां पर आता तो उसको करने यह दो अलगी ने चीजों को वहां पर सही करके आपको प्रवाइड कर दिया जाएगा तो यहाँ पे लिखह हुआ था हुआ यह पे लिखह वाथा कंट्रोल प्लस F6 ठीक है है यहाँ लिखा हुआ है कंट्रोल प्लस F6 जिसका यूज यहाँ पे के स्वीच बेट्वीन पूर नेटवर्क से जूडंने के लिए थीक है दो नेटवर्क से जूडंने के लिए इसका का यूज किया जाएगा ने समारा है सिर्फ फ्रविलस इफ नाइन कल्कुलेशन और एक्टिव वर्सीट के लिए इसका यूज किया जाएगा आगे देखते हैं यहां पर कुछ और भी है उनको देख लेते हैं ठेक है अल्ट प्लस एक्वल का यूज यहां पे सम्फर्मूला के लिए यूज किया जाएगा गोंट्रॉल फ्लस हिस इसका यूज कुमा फोर्मेट के लिए देट फर्मेट के लिए एक त्रॉंग के लिए ग्न्रॉल एंब्स प्लस ए्सका यूज़ सिलेक्ट सिलेक्ट तु अल्ल ओlles इं इसका गो टू फर्मूला टैड्श्य और मेरा कंड्रोल फ्लस नैंध उत्तपलीं इसका यूज़ है तश्त कर दो कि अपके इम्हें एक्सल से लेट तो आपको देख लेना है बाकी चीजे आपको अप्जेक्टिक के कोर्ष्टन के तोर पर आपको हमारे कोर्स में एड कर दिया गया है तो वहां पर जाकर आप चीजों को अटेंट कर सकते हैं तो यह आपकी क्लास थी जो कि आपकी मात्र अब एक बच रही है तो आपको मैं जल्दी करा दूंगा नाव मैं आप सभी को यहां बता देना चाता हूँ कि हमारे टेलीग्राम चमनल को अप जो आइंग कर सकते हैं जहां की आप जाकर डेली क्यूजे जो होती हैं उससे आप सकते हैं जहां की 4 पम में आपको 6 पमे जेट, 7 पमे नकपूरी की और 8 पमे खोटा की आपको हमापे short QGES कराई जाती है तो उसे जाकर आप attempt कर सकते हैं और आपने preparation को enhance कर सकते हैं जो कि आपके daily basis पे कराए जाता है साथी साथ मैं बता दू कि आपको 99 रुपीज में यहाँ पे आपको cost provide की जा रही है जो कि आपके 10 length full list के आपको यहाँ पे test series provide की जाएगी तो उ उसे आप जाकर purchase कर सकते हैं जो कि आपके उत्पास सीपाही के लिए important हो जाता है साथी साथ मैं बता दू कि यहाँ पे आपको तू 99 रुपीज में 50 फूलेंड हैं कितनी 50 फूलेंड टेस्ट आपको provide की जा रही है मात तू 99 रुपीज में जो कि आपके जैसे सी सीजल के लि हाकान जोहार थैंक्स पर वाचिंग डिस वीडियो